पाठ इकतीस। पत्र-लेखन, लेटर राइटिंग। लिखित अभिव्यक्ति की जितनी भी विधाएँ हैं, उनमें पत्र-लेखन का विशिष्ट स्थान है। यह अपनी बात को दूसरों तक पहुँचाने का एक सशक्त माध्यम है। आज का युग इंटरनेट का युग है। इंटरनेट के बढ़ते प्रभाव के कारण परंपरागत ढंग से किए जाने वाले पत्र-लेखन में कमी आ गई है, किंतु नए नाम ईमेल के साथ पत्र-लेखन विधा का काफी विस्तार हुआ है। पत्र-लेखन की कुछ सामान्य विशेषताएँ इस प्रकार हैं। सरलता। पत्रों की भाषा जितनी सरल एवं सुबोध होगी, पत्र उतने ही ग्राह्य होंगे। स्पष्टता। पत्र में जो कुछ भी कहा जाए स्वतः स्पष्ट होना चाहिए। निश्चयात्मकता। निश्चयात्मकता से तात्पर्य है कि पत्र को पढ़कर पाठक के मन में किसी भी प्रकार की शंका ना उठे। संक्षिप्तता। पत्र में जो भी बातें लिखी जाएँ, वे गागर में सागर भरने के समान होनी चाहिए। मौलिकता। पत्र में रटे रटाए वाक्य या पुस्तकीय वाक्य नहीं होने चाहिए। पत्र लेखक पत्र में जो कुछ कहे वह मौलिक होना चाहिए। उद्देश्य पूर्णता। पत्रों को लिखते समय लेखक को पत्र के उद्देश्य को अपने मन में रखना चाहिए। उसे यह ध्यान रखना चाहिए कि वह पत्र किसके लिए तथा क्यों लिख रहा है। पत्र के प्रकार। शैली की दृष्टि से पत्र दो प्रकार के होते हैं। एक, अनौपचारिक पत्र। दो, औपचारिक पत्र। एक, अनौपचारिक पत्र। जिन लोगों से हमारे व्यक्तिगत संबंध होते हैं, उन्हें जो पत्र लिखे जाते हैं वे अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। इन पत्रों में व्यक्ति अपने मन की अनुभूतियों, भावनाओं, सुख दुख की बातों आदि का उल्लेख करता है। अतः इन पत्रों को व्यक्तिगत पत्र भी कह सकते हैं। दो, औपचारिक पत्र। ये पत्र औपचारिक संदर्भों में लिखे जाते हैं। जिन लोगों के साथ इस तरह का पत्राचार किया जाता है, उनके साथ हमारे व्यक्तिगत संबंध नहीं होते, हम उन्हें जानते तक नहीं होते हैं। इन पत्रों में तथ्यों और सूचनाओं को अधिक महत्व दिया जाता है।